नमस्ते विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का general knowledge study classes पर। विद्यार्थियों, हम StorageDivices के विषय में अध्ययन कर रहे हैं, जिसके अंतर्गत प्रीवियस क्लास में हमने StorageDivices का अर्थ और StorageDivices के टाइप्स के विषय में अध्ययन किया कि StorageDivices के दो टाइप्स होते हैं, प्राइमरी StorageDivices या primary memory, secondary storage device या SecondaryMemory. तो प्राइमरी मेमोरी के अंतर्गत प्रीवियस क्लास में हमने रैम तथा रोम के विषय में भी अध्ययन कर लिया है। अगर आपने प्रीवियस वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज़ उसे भी आप जरूर देखिएगा। तो आज की क्लास में हम SecondaryStorageDivices या SecondaryMemory के विषय में अध्ययन करेंगे कि SecondaryStorageDivices क्या होती हैं और इसके अंतर्गत कौन कौन सी डिवाइस सम्मिलित होती हैं, इसके विषय में आज की क्लास में हम अध्ययन करेंगे। तो देखते हैं आज की क्लास। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं द्वितीयक मेमोरी क्या होती है। तो द्वितीयक मेमोरी के अन्य नाम एक्सटर्नल मेमोरी या बाह्य मेमोरी, ऑक्सिलरी मेमोरी या सहायक मेमोरी के नाम से जानते हैं। तो आपको द्वितीयक मेमोरी के अन्य नाम याद रखने हैं। इसे एक्सटर्नल मेमोरी या बाह्य मेमोरी, ऑक्सिलरी मेमोरी या सहायक मेमोरी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं SecondaryMemory या द्वितीयक मेमोरी क्या होती है। तो द्वितीयक मेमोरी एक प्रकार की कंप्यूटर मेमोरी है जिसका उपयोग बड़े आकार वाले डाटा जैसे वीडियो, इमेज, ऑडियो फाइल को स्टोर करने के लिए किया जाता है। जो द्वितीयक मेमोरी होती है वह नॉन वोलेटाइल मेमोरी है जिसे सीधे सी पी यू के द्वारा एक्सेस नहीं किया जाता है। द्वितीयक मेमोरी में स्थायी डेटा को स्टोर किया जा सकता है। और द्वितीयक मेमोरी के उदाहरण हैं memory card, floppy disk, hard disk, cache memory, optical disc, D V D, S S D, Pendrive, magnetic tape आदि जो हैं वह द्वितीयक मेमोरी के एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं द्वितीयक मेमोरी का वर्गीकरण। तो इसे दो भागों में डिवाइड किया गया है। सबसे पहले आता है डायरेक्ट एक्सेस और दूसरा आता है सीक्वेंशियल एक्सेस। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है डायरेक्ट एक्सेस। डायरेक्ट एक्सेस को तीन भागों में डिवाइड किया गया है, जिसमें सबसे पहले है मैग्नेटिक डिस्क, दूसरा है ऑप्टिकल डिस्क और तीसरा है FlashMemory और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस। तो मैग्नेटिक डिस्क के अंतर्गत आती है फ्लॉपी डिस्क और दूसरा हार्ड डिस्क या हार्ड ड्राइव, तो आपको याद रखना है। और ऑप्टिकल डिस्क के अंतर्गत आता है सीडी, DVD. तो सीडी के टाइप है C D R, C D ROM, C D R W, तो इनके बारे में आगे हम डिटेल से भी अध्ययन करेंगे। नेक्स्ट है FlashMemory या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस। तो इसके अंतर्गत आते हैं pen drive, memory card, smart card, online storage server. एक बार और समझ लेते हैं कि द्वितीयक मेमोरी जो है उसे दो भागों में डिवाइड किया गया है, डायरेक्ट एक्सेस और सीक्वेंशियल एक्सेस। जो डायरेक्ट एक्सेस है उसके अंतर्गत आते हैं magnetic disk, optical disc, flash memory या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस। तो इसके अंतर्गत जो मैग्नेटिक डिस्क है इसके अंतर्गत आते हैं फ्लॉपी डिस्क और हार्ड डिस्क या हार्ड ड्राइव। और ऑप्टिकल डिस्क के अंतर्गत आते हैं सीडी और DVD. और FlashMemory और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के अंतर्गत आते हैं pen drive, memory card, smart card, online storage server. इसके अंतर्गत आते हैं गूगल क्रोम आदि।
आगे हम देखते हैं SecondaryStorageDivices के अंतर्गत जो इम्पोर्टेंट स्टोरेज डिवाइस है उनको डिटेल से, जो कि परीक्षा की दृष्टि से इम्पोर्टेंट है। तो सबसे पहले हम देखते हैं एच डी डी। तो एच डी डी का फुल फॉर्म है HardDiskDrive. यह एक नॉन वोलेटाइल स्टोरेज डिवाइस है। इसका उपयोग डेटा को स्टोर करने के लिए किया जाता है और HardDiskDrive के अंतर्गत स्थायी डाटा स्टोरेज किया जा सकता है। और एच डी डी यानी कि HardDiskDrive की गति का मापन आर पी एम में किया जाता है। आर पी एम का फुल फॉर्म आपको याद रखना है, इसका फुल फॉर्म है रेजोल्यूशन पर मिनट। नेक्स्ट हम देखते हैं एच डी डी के टाइप्स। तो इसके अंतर्गत आता है PATA, SATA, S C S I, S S D. PATA का फुल फॉर्म है parallel advance technology attachment. SATA का फुल फॉर्म है serial advance technology attachment. S C S I का फुल फॉर्म है small computer system interface. S S D का फुल फॉर्म है सॉलिड स्टेट ड्राइव्स। तो आपको इसके फुल फॉर्म याद रखने हैं। जो पाटा है इसका फुल फॉर्म है parallel advance technology attachment. SATA का फुल फॉर्म है serial advance technology attachment. S C S I का फुल फॉर्म है स्मॉल कंप्यूटर सिस्टम इंटरफेस। जो इंपॉर्टेंट है सॉलिड स्टेट ड्राइव। यह एक प्रकार की सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस है जो एच डी डी के समान ही है। इसमें बड़े आकार के डेटा को स्टोर करके रख सकते हैं। इसमें आई सी चिप का प्रयोग किया जाता है। यह आकार में हल्की होती है। नेक्स्ट है ऑप्टिकल डिस्क। तो हमने देखा था कि ऑप्टिकल डिस्क के अंतर्गत सी डी और DVD आते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं सी डी। तो सी डी का फुल फॉर्म है कॉम्पैक्ट डिस्क। इसकी स्टोरेज कैपेसिटी सात सौ एम बी तक होती है। इसमें डेटा को लिखने और पढ़ने हेतु लेजर का प्रयोग किया जाता है। इसका निर्माण पॉलीकार्बोनेट और एल्यूमिनियम की परत से होता है। तो आपको ध्यान रखना है जो सी डी है इसका फुल फॉर्म कॉम्पैक्ट डिस्क है। इसकी स्टोरेज कैपेसिटी सात सौ एम बी तक होती है। इसमें डेटा को पढ़ने और लिखने हेतु लेजर का प्रयोग किया जाता है। और जो सी डी है इसका निर्माण पॉलीकार्बोनेट से और एल्यूमिनियम की परत इसमें लगी होती है। तो आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट हम देखते हैं कॉम्पैक्ट डिस्क यानी कि सी डी के प्रकार। तो सी डी के प्रकारों में सबसे पहले है सी डी आर। तो इसका फुल फॉर्म है कॉम्पैक्ट डिस्क रिकॉर्डेबल। यह स्थायी मेमोरी है। इसमें रिकॉर्ड किए गए डेटा को पुनः एडिट नहीं कर सकते हैं। इसका अन्य नाम राइट वंस रीड मैनी है। शॉर्ट फॉर्म हो गया वॉर्म। तो इसका आपको याद रखना है राइट वंस रीड मैनी। तो यह सी डी आर जो है आपको ध्यान रखना है, यह सी डी का टाइप है। नेक्स्ट है सी डी रोम। तो दूसरा टाइप है सी डी रोम। इसका फुल फॉर्म है compact disk read only memory. तो जैसे रोम का फुल फॉर्म होता है रीड ओनली मेमोरी, तो सी डी लगा है तो compact disk read only memory इसका फुल फॉर्म है। नेक्स्ट है सी डी आर डब्ल्यू। तो सी डी आर डब्ल्यू का फुल फॉर्म है कॉम्पैक्ट डिस्क रीराइटेबल। तो आपको इन सी डी के टाइप्स को अच्छे से ध्यान रखना है, इनके फुल फॉर्म याद कर लीजिएगा। सी डी आर का फुल फॉर्म है compact disk recordable, C D ROM का फुल फॉर्म है compact disk read only memory, C D R W का फुल फॉर्म है कॉम्पैक्ट डिस्क रीराइटेबल। नेक्स्ट हम देखते हैं DVD. तो DVD का फुल फॉर्म है डिजिटल वर्सटाइल डिस्क और डिजिटल वीडियो डिस्क इसके फुल फॉर्म है। DVD एक ऑप्टिकल डिस्क तकनीक है। इसका प्रयोग बड़े आकार के डेटा को स्टोर करने के लिए किया जाता है। और DVD की स्टोरेज कैपेसिटी यानी कि स्टोरेज क्षमता चार दशमलव सात जी बी से सत्रह दशमलव जीरो आठ जी बी तक होता है। नेक्स्ट है बी आर डी, तो इसका फुल फॉर्म आपको याद रखना है, इसका फुल फॉर्म है ब्लू रे डिस्क। इसका प्रयोग एच डी वीडियो हेतु किया जाता है। नेक्स्ट है एच वी डी, तो एच वी डी का फुल फॉर्म है हेलोग्राफिक वर्सेटाइल डिस्क। नेक्स्ट है मेमोरी कार्ड, तो मेमोरी कार्ड का अन्य नाम है मल्टीमीडिया कार्ड। मेमोरी कार्ड बहुत ही छोटा कार्ड होता है जिसका उपयोग डाटा तथा मल्टीमीडिया को स्टोर करने के लिए किया जाता है। यह कार्ड जो है सिलिकॉन से बना होता है। इसका प्रयोग computer, mobile phone, smartphone, palm top, laptop, digital camera में किया जाता है। नेक्स्ट है Pendrive, तो Pendrive एक एक्सटर्नल डिवाइस है, इसमें स्टोर डाटा को पढ़ा जा सकता है तथा उसमें सुधार भी किया जा सकता है। स्टोरेज क्षमता यानी कि जो Pendrive होती है इसकी स्टोरेज कैपेसिटी दो जी बी, चार जी बी, आठ जी बी, सोलह जी बी, बत्तीस जी बी, चौंसठ जी बी, एक सौ अट्ठाईस जी बी आदि क्षमता में उपलब्ध है। नेक्स्ट है MagneticTape, तो MagneticTape की जो स्टोरेज क्षमता होती है वह सौ एम बी से लेकर दो सौ जी बी तक होती है। MagneticTape डाटा को स्टोर करने की सबसे पुरानी तकनीक है। इसकी कैपेसिटी काफ़ी ज़्यादा होती है तथा कीमत भी कम है। इसका उपयोग डेटा को लंबे समय तक स्टोर करने के लिए किया जाता है। तो MagneticTape से आपको याद रखना है कि जो MagneticTape होता है उसकी स्टोरेज क्षमता सौ एम बी से लेकर दो सौ जी बी तक होती है और इसका उपयोग डेटा को लंबे समय तक स्टोर करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है, तो ये थी आज की वीडियो जिसके अंतर्गत आज की वीडियो में हमने सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस के विषय में अध्ययन किया कि सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस या SecondaryMemory क्या होती है, इसके अंतर्गत कौन कौन सी डिवाइस सम्मिलित होती हैं और कुछ इंपॉर्टेंट डिवाइसेस के विषय में हमने आज की क्लास में अध्ययन किया। उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और साथ ही अपना अमूल्य कमेंट भी जरूर कीजिएगा। इसी के साथ आज की क्लास ओवर होती है। Thanks for watching.